हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? अगर आप लोग अच्छे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आज आप लोगों के लिए ट्रैफिक चालान के बारे में जानकारियाँ देने जा रहा हूँ कि अगर वाहन चेकिंग के दौरान वह चीज़ जिसके बिना ट्रैफिक पुलिस आपको चालान नहीं कर सकती आपकी, मैं ऐसी वीडियो लेकर आया हूँ। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगर आप बाइक या कार से कहीं जा रहे हैं और रास्ते में अचानक ट्रैफिक पुलिस के जवान दिखाई दे जाएं तो अक्सर आपकी हालत ऐसी हो जाती है जैसे सामने शेर या सांप आ जाता है। क्यों, सही बात है ना? धड़कनें बढ़ जाती है, चेहरे पर पसीना आ जाता है, दिमाग में तुरंत विचार आता है कि गाड़ी छोड़कर या फिर वापस मोड़ पर भाग जाएं। खास बात यह है कि यह हालत तब होती है जब पास में गाड़ी के दस्तावेज और ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होते हैं। ऐसी स्थिति ऐसी स्थिति में तब भी होती है जब आप किसी तरह की हड़बड़ी करके जा रहे होते हैं, जैसे हेलमेट नहीं लगाया है, रेड लाइन जंप की है, गाड़ी निर्धारित गति सीमा से ज़्यादा हो, शराब पीकर या नशे में वाहन चला रहे हो, गलत तरीके से वाहन चला रहे हों, एक्सीडेंट करके भाग रहे हों, या कोई और वजह हो सकती है जिसके नियमानुसार आप गाड़ी चलाते समय पालन नहीं कर रहे हैं। तो इस इस समय आपको ऐसी गलतियां कर रहे हैं तो मुसीबत का सबब बन सकती है। तो आइए मैं सीधे मुद्दे पर आता हूँ कि वह कौन कौन सी चीज़ें ध्यान रखना चाहिए जब अगर ट्रैफिक पुलिस के जवान अधिकारी आपको पकड़ लें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे ज़रूरी बात यह है कि जब भी आप गाड़ी चलाएं ट्रैफिक रूल्स को ज़रूर फॉलो करें। ऐसा नहीं करते हैं तो आप खुद अपने लिए मुसीबत बुला रहे हैं। दूसरी बात, अपने आपने रूल्स तोड़ भी दिए हैं तो ट्रैफिक पुलिस के जिस जवान ने आपको रोका है उसके पास चालान बुक या ई चालान ज़रूर होना चाहिए। अगर उसके पास यह नहीं है तो नियमानुसार वह आपके वाहन का चालान नहीं कर सकता है। ठीक है, दस्तावेज सौंपे नहीं, सिर्फ दिखाना चाहिए। जब कभी ट्रैफिक पुलिस के जवान आपको व्हीकल व्हीकल चेकिंग के नाम पर गाड़ी रोकते हैं, गाड़ी चेकिंग के नाम पे, तो आप सबसे पहले वाहन साइड में लगाकर रोकते हैं। इसके बाद उन्हें ड्राइविंग लाइसेंस और वाहन के दस्तावेज सौंप देते हैं। ध्यान रहे, आपको सिर्फ ड्राइविंग लाइसेंस दिखाना होता है, दस्तावेज उन्हें सौंपना नहीं। यह तो आप पर निर्भर है कि आप उन्हें देंगे कि नहीं देंगे। मोटर व्हीकल एक्ट के सेक्शन 130 के अनुसार किसी भी सार्वजनिक जगह पर पुलिस के जवान जो कि यूनिफॉर्म में होने चाहिए, जांच के लिए उनके द्वारा मांगे जाने पर आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस दस्तावेज सौंप सकते हैं। और यूनिफॉर्म के लिए क्या ज़रूरी बात होती है, गलती होने पर जुर्माना या सच सज़ा से बचने के लिए ट्रैफिक पुलिस की ओर से की जा रही अनैतिक मांग को कभी पूरा करने का प्रयास नहीं करें। जैसे रिश्वत मांगे तो ना दें, रिश्वत से भ्रष्टाचार बढ़ता है। संबंधित जवान की वर्दी पर बकल और नंबर उसका नाम होना चाहिए। अगर वर्दी पर दोनों नहीं हैं तो उनका पहचान पत्र देखिए। अगर वो नहीं दिखा रहे हैं तो आप ड्राइविंग लाइसेंस उनको मत दीजिए।
आपकी किन गलतियों पर चालान हो सकता है, आइए इस बात पर ध्यान देते हैं। ट्रैफिक पुलिस आपको रेड लाइन जंप करने, प्रतिबंधित क्षेत्र में गाड़ी पार्क करने या सही तरीके से गाड़ी पार्क नहीं करने, ड्राइविंग लाइसेंस के दौरान हेलमेट नहीं पहनने, नंबर प्लेट नियमानुसार नहीं होने, बिना लाइसेंस गाड़ी चलाने, बिना रजिस्ट्रेशन गाड़ी चलाने, इंश्योरेंस और प्रदूषण जांच के दस्तावेज नहीं होने पर या मोटर व्हीकल एक्ट में वाहन चालकों के लिए जारी अन्य मानक अगर आप पूरा नहीं करते हैं तो आपकी चालान हो सकती है। अगर आप बिना ड्राइविंग लाइसेंस, रजिस्ट्रेशन और परमिट के वाहन चला रहे हैं तो पुलिस आपके वाहन को मौके पर जब्त कर सकती है। यही नहीं, अगर आप नशे में गाड़ी चला रहे हैं, मोबाइल पर बात करते हुए गाड़ी चला रहे हैं, ओवरलोडिंग कर रहे हैं या फिर रेड लाइन तोड़ रहे हैं तो पुलिस आपके लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस को सीज कर सकती है। आइए और बताते हैं क्या जानकारी होनी चाहिए आपको। पुलिस सड़क किनारे खड़े वाहन को तब तक क्रेन से नहीं उठवा सकती है जब तक कि आप उसमें बैठे हैं। आपके हटने के बाद ही पुलिस वाहन को क्रेन से उठवा सकती है। अगर पुलिस ने आपको किसी गलती के लिए हिरासत में लिया है तो ट्रायल के लिए कम से कम 24 घंटे से पहले उन्हें मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना अनिवार्य होता है। अगर ट्रैफिक पुलिस आपको प्रताड़ित कर रही है या बिना वजह परेशान कर सकती है तो आप इसके खिलाफ शिकायत दर्ज करा सकते हैं अपने एडवोकेट के ज़रिए। तो दोस्तों, यह वीडियो मैं आज सिर्फ चालान के बारे में बताया हूँ, चालान कैसे कटता है और कब कट सकता है। और अगली वीडियो में लेकर कुछ कानूनी जानकारी का लेकर आऊँगा। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।